ओहो, इस वक्त कौन आ गया? वैसे ही क्लिनिक के लिए लेट हो रही हूँ। अरे जरा सुनिए, ये नाश्ता डाइनिंग टेबल पर रख दीजिए प्लीज़, तब तक मैं देख कर आती हूँ कौन आया है।
पर मैं भी तो ऑफ़िस के लिए लेट हो रहा हूँ। अब तुम जूही को बोल दो ना।
वो घर में हो तब तो बोलूँ, पता नहीं कौन सा केस लड़ रही है मैडम। सुबह सुबह ही निकल जाती है घर से, और जाने तो मैं ही करती हूँ।
अरे रुको, तुम नाश्ता लगाओ, मेन डोर मैं खोल देता हूँ।
हाँ ये ठीक रहेगा। इसके बाद सरिता अपना बनाया हुआ नाश्ता डाइनिंग टेबल पर लगाने लगी, जहाँ पहले से ही उसका देवर मुकेश और सास लीला बैठे हुए थे। और फिर
आज फिर से उपमा और ये सत्तू का शरबत, ओहो, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं।
हम्म और आपको जो पसंद है उसी ने आपका लीवर खराब किया है। देखो मुकेश भैया, अभी उम्र कम है तो खाने पीने को ठीक करके ही बात बन जाएगी, वरना बाद में।
बस बस भाभी, मैं समझ गया, मैं मैं खा रहा हूँ।
हम्म माँ जी, अब ये लीजिए, आप भी शुरू कीजिए। हाँ बेटा, लाओ। अब ये राकेश कहाँ रह गया? अरे हाँ वो तो मेन डोर खोलने गए थे, मैं देखती हूँ। इतना कहकर सरिता घर के मेन डोर की तरफ़ जाने लगी, लेकिन तभी राकेश उधर से आ गया। उसके हाथों में एक कागज़ था और चेहरे पर परेशानी, जिसे देखकर सरिता ने पूछा, क्या हुआ जी? कौन था?
ये नोटिस आया है कोर्ट से तो तुम्हारे खिलाफ?
हैं? मेरे खिलाफ पर मैंने क्या किया? अब लाइए मुझे दिखाइए। ये कहकर सरिता ने वो नोटिस लिया और उसे बहुत ध्यान से पढ़ने लगी। उस नोटिस को पढ़ते हुए सरिता का चेहरा गुस्से से लाल होता गया और फिर वो तिलमिलाती हुई अपने देवर मुकेश के पास गई। ये क्या है भैया? आपकी बीवी को आखिर दिक्कत क्या है मुझसे? ये नोटिस क्या मतलब है इसका? वो वकील है तो क्या कुछ भी करेगी?
भाभी, इस सब के बारे में कुछ नहीं पता। अब रुकिए, पहले मैं इसे पढ़ लेता हूँ।
उसकी ज़रूरत नहीं है। मैं ही बता देती हूँ आपको कि आपके इंसाफ पसंद बीवी ने क्या इल्ज़ाम लगाए हैं मुझ पर। पहले तो ये कि मैं इस घर में हिटलर की तरह बर्ताव करती हूँ। बोलिए, क्या ये सही है?
नहीं भाभी, बिल्कुल भी नहीं।
हाँ और दूसरा इल्ज़ाम ये कि मैं इस घर के लोगों को टॉर्चर कर रही हूँ, अपना बनाया हुआ बेस्वाद खाना खिलाकर। माँ जी, आप बताइए, मैं मैं क्या गलत करती हूँ? मैं एक डॉक्टर हूँ, इसलिए अच्छे से समझती हूँ कि इस घर में किसको क्या खाना चाहिए। सारा दिन क्लिनिक में ऐसे ऐसे पेशेंट्स देखती हूँ कि मन घबरा जाता है मेरा। मैं मैं तभी तो ओहो, इतना परेशान मत हो बेटा। अब जूही तुमसे छोटी है, देवरानी है तुम्हारी, नादान है, उसे घर आने तो मैं बात करती हूँ उससे। रहने दीजिए माँ जी, आपकी छोटी बहू बात करने में नहीं बल्कि सीधा कोर्ट में जिरह करना जानती है तो फिर ठीक है। इस बार इस बार मैं भी उसे उसी की भाषा में जवाब दूँगी। सुनिए, कल हम कोर्ट जाएँगे और आप सब मेरी तरफ़ से बोलेंगे, ठीक है ना?
लेकिन सरिता, इस सब की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल ज़रूरत है। अब बात मेरे आत्मसम्मान की है जिसे मैं कोर्ट से जीत कर ही लौटूँगी। तो इस तरह देवरानी जेठानी के बीच आर पार की लड़ाई छिड़ गई। असल में सरिता पेशे से एक डॉक्टर थी। दूसरी तरफ़ उसकी नई नवेली देवरानी जूही, जो कि पेशे से एक वकील थी। उसे शुरू से ही बाहर के खाने का बहुत शौक था। साथ ही उसे किसी के सामने झुकना तो कतई बर्दाश्त नहीं था। असल में ये सब शुरू तब हुआ जब जूही ने शादी के बाद पहली बार सरिता के हाथों का बना खाना खाया। भाभी, ये लौकी, ये कौन खाता है? और ये रोटी, ये कितनी मोटी है? हाँ क्योंकि ये मल्टीग्रेन आटे से बनी है और अभी गर्मियों के दिन है तो लौकी बेस्ट होती है। लेकिन भाभी, ये सब तो टेस्टलेस है। अब मैं तो ये नहीं खा सकती। मुझे लगा था कि मेरे स्वागत के लिए आपने कुछ चाइनीज़ बनाया होगा जो मुझे बहुत पसंद है। खैर, कोई बात नहीं, मैं खुद ही बना लेती हूँ। रुको जूही, खाना बन चुका है और अब दोबारा कुछ नहीं बनेगा। तुम्हें पता है ना मुकेश भैया का? हाँ हाँ पता है, इनका लीवर फैटी है और ये बहुत कॉमन है आजकल भाभी। इतना लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी आपकी तरह मैं भी इस घर की बहू हूँ और इस घर की रसोई पर मेरा भी उतना ही अधिकार है जितना कि आपका। ये कहकर जूही रसोई में गई और उसने अपनी पसंद का चाइनीज़ खाना बनाया और बस उसके बाद से ही दोनों बहुओं में हर रोज खाना बनाने को लेकर कहा सुनी होने लगी और अब जेठानी होने के नाते सरिता का पलड़ा भारी पड़ने लगा। तो जूही ने अलग पैतरा अपनाया और सरिता के नाम कोर्ट से नोटिस भिजवा दिया, जिसे एक चुनौती मानकर सरिता भी तैयार थी अपनी देवरानी को मुँह तोड़ जवाब देने के लिए। हाँ तो मिसेस सरिता, अब आप ही कोर्ट को बताइए कि आपको किसने हक दिया अपने ससुराल वालों को इस तरह टॉर्चर करने का। ऐसा आपको लगता है मैडम, मैं अपने घर वालों को टॉर्चर नहीं कर रही, बल्कि उनका बेहतर तरीके से ख्याल रख रही हूँ, ताकि वो कभी बीमार न पड़े। लेकिन सरिता जी, आपका बनाया हुआ उपमा, ढोकला और वो सूखी इडली खा खा कर बेचारे घर वाले अपने टेस्ट बड्स ही खो चुके हैं। उसका क्या? सच कहूँ तो सबकी जीने की इच्छा ही खत्म कर दी आपने। शट अप, ये सरासर झूठ है। Your honour, आप मेरी सास, मेरे पति और मेरे देवर को यहाँ बुलाकर पूछ लीजिए, फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। इसके बाद राकेश, मुकेश और लीला को बारी बारी कटघरे में बुलाया गया, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला, क्योंकि दोनों बहुओं में से किसी एक का पक्ष लेना किसी के भी बस की बात ही नहीं थी। और फिर उसी रात, माँ जी, इतनी रात को क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? बेटा, वो मुकेश पिछले चार घंटों से तड़प रहा है, उसके पेट में बहुत दर्द है। अरे तो मुझे पहले क्यों नहीं बताया? बस क्या बताऊँ, वो वो अब छोड़िए ये सब, अब मैं जाकर देखती हूँ। सरिता ने फ़ौरन जाकर मुकेश का चेकअप किया और फिर अगले दिन।
भैया, आपने कल क्या खाया था? ये तो नहीं पूछूँगी मैं, लेकिन आगे कुछ भी खाने से पहले अपनी इन रिपोर्ट्स को पढ़ लेना, बाकी आपकी मर्ज़ी। अब मैं चलती हूँ, क्लिनिक से पहले मुझे कोर्ट भी जाना है। उसकी ज़रूरत नहीं है भाभी, मैंने केस विड्रॉ कर लिया है। कल इनकी हालत देखकर मैं समझ गई कि भले ही कोर्ट में ये केस मैं जीत जाऊँ, लेकिन हकीकत में जीत आपकी हुई है। आप हमेशा से सही थी और मैं गलत। मुझे माफ़ कर दीजिए भाभी, अब से इस घर की रसोई में हमेशा वही पकेगा जो आप कहेंगी। जूही की बात सुनकर सरिता की आँखों में भी आँसू आ गए और वो जूही को गले लगाते हुए बोली, नहीं, गलत मैं भी थी। कल घर वालों को असमंजस में देखकर मैं भी समझ गई कि सेहत सिर्फ़ अच्छे खाने से नहीं बल्कि खुश रहने से भी बनती है और घर वालों को वो खुशी तुम्हारे बनाए खाने से मिलती है। इसीलिए घर की रसोई को अब से मैं अकेली नहीं बल्कि हम दोनों मिलकर चलाएँगी। आहा हा हा इसे कहते हैं हैप्पी एंडिंग। भाई वाह तो बहू ये तो बताओ कि आज खाने में क्या बनेगा? <laughs> लखनऊ शहर में रहने वाली उर्मिला के घर को देखकर तो सभी को लगता था कि उर्मिला की पाँचों उंगलियाँ घी में हैं, क्योंकि उसके घर में पाँच सरकारी नौकरी वाली बहुएँ जो थी। उर्मिला की सबसे बड़ी बहू सीमा सरकारी डॉक्टर थी, दूसरे नंबर वाली पूजा पुलिस ऑफिसर, तीसरे नंबर वाली बहू नेहा कॉलेज में प्रोफेसर, चौथे नंबर वाली आरती बैंक में मैनेजर और सबसे छोटी बहू निशा सरकारी वकील। लेकिन कहते हैं ना, हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। कुछ ऐसा ही हाल उर्मिला के घर का भी था। पाँचों बहुओं को अपनी अपनी सरकारी पोजीशन का घमंड था। भले ही उसकी बहुएँ कितने भी बड़े सरकारी पद पर काम क्यों न करती हों, लेकिन घर में हमेशा अपनी अपनी सरकारी पोजीशन को लेकर आपस में लड़ती रहती थी और एक दूसरे को नीचा दिखाती रहती थी, जिससे उर्मिला काफ़ी परेशान थी। पूजा, तुम अपनी पुलिसगिरी का रुआब मत दिखाओ। मैं भी एक सरकारी डॉक्टर हूँ, उम्र में तुमसे बड़ी हूँ। तो क्या हुआ अगर आप मुझसे उम्र में बड़ी हैं? इसका मतलब ये थोड़ी ना कि आप मुझे हमेशा कुछ ना कुछ काम देती रहेंगी। पूजा भाभी, आज सीमा दीदी ने आपको काम दे दिया तो आप चिल्लाने लगी, और जब आप मुझे अपना काम देती हो उसका क्या? ऐसे ही लड़ते झगड़ते कुछ दिन बीत जाते हैं, तभी एक दिन सवेरे सवेरे उर्मिला अपने मंझले बेटे मोहित के कमरे में जाती है और उसे उठाते हुए कहती है, गुड मॉर्निंग मोहित बेटा, चलो अब जल्दी से उठ जाओ, ऑफ़िस के लिए देर हो जाएगी।
वेरी गुड मॉर्निंग माँ। आज सुबह सुबह मेरे कमरे में कैसे आना हुआ?
ये लो बेटा प्रसाद।
माँ, आज तुम मंदिर गई थी क्या?
हाँ बेटा, आज तुम्हारा जन्मदिन है ना तो भगवान से तुम्हारे लिए प्रार्थना करने गई थी।
ओह, माँ, मैं तो भूल ही गया था।
भला अपना जन्मदिन भी कोई कैसे भूल सकता है बेटा?
माँ, ये सब चीज़ें याद रखने के लिए लाइफ में थोड़ी शांति होनी चाहिए, लेकिन शादी के बाद तो मेरी लाइफ में शांति रह नहीं गई है, इसलिए ना ये सब चीज़ें याद रहती हैं और ना ही मन करता है सेलिब्रेट करने का।
इस घर की अशांति की वजह से आज मेरा बेटा अपने जन्मदिन वाले दिन भी कितना दुखी है।
अरे, क्या हुआ माँ? आप मेरी बातें सुनकर किन ख्यालों में खो गई?
बेटा, क्या पूजा बहू ने तुम्हें अभी तक बर्थडे विश नहीं किया? क्या वो अपनी नौकरी में इतना बिज़ी है कि उसे तुम्हारा बर्थडे भी याद नहीं रहा?
अब जाने भी दीजिए माँ, उसे अपनी पुलिसगिरी से फुर्सत मिले तब तो वो मुझे बर्थडे विश करे ना, लेकिन उसे तो कुछ भी बोलो तो सिर्फ़ एक ही बात बोलती है, अंदर कर दूँगी।
तुम दुखी मत हो मेरे बेटे, सब ठीक हो जाएगा। वो धीरे धीरे सब समझ जाएगी। मोहित अपनी माँ से अभी ये पूछ ही रहा होता है कि इतनी देर में बाहर से ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है। जब वो बाहर जाकर देखते हैं तो पाँचों बहुएँ एक दूसरे से झगड़ रही होती हैं। अरे, क्यों इतनी सुबह सुबह एक दूसरे पर इतनी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही हो? चुप हो जाओ सबकी सब। आप रहने दीजिए माँ जी, ये हम लोगों के आपस की बात है और इन सबसे निपटना तो मैं अच्छे से जानती हूँ। अरे, तुम क्या बताओगी? मैं तुम्हें बताऊँगी कि मेरी पोस्ट में कितनी पावर है। लेकिन ये तो बताओ कि आखिर हुआ क्या है? क्यों तुम पाँचों कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ रही हो? भाभी, अगर आप अच्छी पोस्ट वाली हैं तो क्या हुआ? आखिर हमारे पास भी तो सरकारी नौकरी है। हाँ पूजा भाभी, आरती भाभी बिल्कुल सही कह रही है। हम सब भी तो सरकारी नौकरी वाले ही हैं। अभी अगर मैंने तुम लोगों को अपनी पावर दिखाई ना तो तुम सारी की सारी जेल में नज़र आओगी। समझी? तो मुझसे पंगा मत लेना और मुझसे बराबरी करने की तो सोचना भी मत। अब बस भी करो तुम सब की सब। क्या ये सरकारी नौकरी सरकारी नौकरी का राग लगा रखा है? अरे मैं तो कहती हूँ आग लगे तुम्हारी ऐसी सरकारी नौकरी को जिसने घर में इतनी अशांति फैला रखी है। इस घर में तो एक पल भी जीना मुश्किल हो गया है। माँ जी, अब हमने ऐसा क्या कर दिया कि आपका जीना मुश्किल हो गया है?
अरे माँ, आप क्यों इन सबके झगड़ों में पड़ रही हो? लड़ने दो इन्हें आपस में जितना लड़ना है, इनके पीछे आप क्यों अपना खून जला रही हो?
हाँ हाँ आपको इन सब बातों से क्या? कोई आपकी बीवी की कितनी भी बेइज्जती करे, आपको कोई फ़र्क थोड़ी ना पड़ता है।
फ़र्क तो तुम्हें भी मेरी किसी चीज़ से नहीं पड़ता। खैर छोड़ो सुबह सुबह तुमसे बात करके मैं अपना दिन खराब नहीं करना चाहता।
अब ऐसा क्या खास है आज के दिन में? और मेरा मूड वैसे भी बहुत खराब है। तो तुम मुझसे बात ना करो तो ही तुम्हारे लिए बेहतर होगा। अरे भाभी, आप जेठ जी से क्यों लड़ रही हो? कम से कम अपनी पुलिसगिरी जेठ जी पर तो मत झाड़िए। नेहा, तुम तो चुप ही रहो। तुम अपना ये लेक्चर अपने कॉलेज में देना, वहाँ काम आएगा। मुझे तुम्हारे इस लेक्चर की कोई ज़रूरत नहीं। क्यों भाभी? सच बात आपसे बर्दाश्त नहीं हो रही क्या? हाँ पर वैसे भी पुलिस वालों को सच कहाँ बर्दाश्त होता है। बिल्कुल सही कहा नेहा तुमने। शायद इसीलिए सब लोग पुलिस वालों को घूसखोर और लुटेरे कहते हैं और उनकी पीठ पीछे तो ना जाने कितनी गालियाँ देते हैं। लेकिन एक डॉक्टर को हमेशा इज़्ज़त और दुआएँ देते हैं। हम डॉक्टरों को तो लोग भगवान का दूसरा रूप मानते हैं। बिल्कुल सही कहा भाभी आपने। मैंने भी पुलिस वालों के बारे में यही सब सुना है। इन लोगों की तो कोई इज़्ज़त ही नहीं होती। भले ही सामने सब डरते हो, लेकिन उनकी पीठ पीछे तो सब गालियाँ ही देते हैं। हाँ हाँ मैंने भी यही सब सुना है। अब चुप भी रहो तुम सब की सब। तुम सबको तो मैं देख लूँगी। हाँ हाँ हम भी देख लेंगे। आपसे डरते हैं क्या हम लोग? हाँ हमसे पंगा लेने की सोचना भी मत। इतना कहकर पाँचों अपने अपने काम के लिए निकल जाती हैं और मोहित भी गुस्से में ऑफ़िस चला जाता है और फिर इसके बाद उर्मिला सर पर हाथ रखकर बैठ जाती है। अब वो अपनी बहुओं की रोज रोज की इस लड़ाई से तंग आ चुकी थी। इन्हीं सब के कारण वो अपने पड़ोसियों से नज़र तक नहीं मिला पाती थी, लेकिन फिर भी वो कभी अपने पड़ोसियों से अपनी बहुओं की बुराई नहीं करती थी, बल्कि उनकी तारीफों के पुल ही बांधा करती थी। ऐसे ही कुछ दिन और बीत जाते हैं। फिर एक दिन उर्मिला अपनी सभी बहुओं को बुलाकर उनसे कहती है, सुनो बहुओं, गाँव से फ़ोन आया था कि तुम्हारी दादी सास की तबीयत बहुत खराब है और वो तुम सबसे मिलना चाहती हैं, इसीलिए तुम सब अपने कामों से छुट्टी ले लो, हमें कल ही गाँव के लिए निकलना होगा। ये आप क्या बोल रही हैं माँ जी? आप तो जानती हैं हम पुलिस वालों के लिए कोई छुट्टी नहीं होती और गाँव जाना मतलब दो तीन दिन की छुट्टी। ना बाबा ना, मेरा जाना तो मुश्किल है, आप इन सबको ले जाइए। हाँ जैसे कि हमारा काम तो इम्पोर्टेंट नहीं है ना, अब कुछ ही दिनों में कॉलेज में पेपर शुरू होने वाले हैं तो मुझे भी छुट्टी नहीं मिलेगी। आप एक काम करिए, सीमा दीदी को ले जाइए, वो तो एक डॉक्टर भी है। नेहा, तुम मुझे क्यों फंसा रही हो? गाँव में और भी तो डॉक्टर होंगे, वो दादी माँ को देख लेंगे। मुझे यहाँ मेरे पेशेंट भी तो संभालने हैं और वैसे भी मेरे सीनियर डॉक्टर मीटिंग के लिए आ रहे हैं तो मैं छुट्टी नहीं ले सकती। आप आरती को ले जाओ। हाँ जैसे कि मेरे बैंक में तो काम होता ही नहीं है, मार्च महीना है और क्लोजिंग का समय है तो बहुत काम है। आप एक काम करिए, निशा को ले जाइए। क्यों? मैं क्या फालतू नज़र आती हूँ? सबसे छोटी हूँ, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप सब मुझ पर अपना हुक्म चलाएँगी। तुम सबकी सब माजी के साथ नहीं जा सकती, इसलिए मुझे आगे कर रही हो, और वो भी गाँव। ना बाबा ना। इसके बाद उर्मिला की बहुएँ बिना उसका जवाब सुने ही वहाँ से चली जाती है। उर्मिला को उनके टाल मटोल देखकर बहुत तकलीफ़ होती है। कहने को तो उसकी पाँच बहुएँ होती हैं, लेकिन उसकी बात सुनने वाला या उसका कहना मानने वाला उस घर में कोई नहीं था। फिर अगले दिन उर्मिला अपनी बहुओं के बारे में सोफे पर बैठी सोच ही रही होती है कि तभी उसका बेटा मोहित ऑफ़िस से घर आता है और अपनी उदास माँ को देखकर कहता है,
माँ, क्या हुआ आपको? आप इतना उदास क्यों हैं?
बेटा, तुम्हारी दादी की तबीयत बहुत खराब है और वो अपने पाँचों पोता बहुओं से मिलना चाहती हैं।
तो माँ, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है? कल ही हम सबके सब गाँव चलेंगे।
बेटा, क्या मुँह लेकर जाऊँ मैं? पाँचों ने अपनी सरकारी नौकरी का रौब दिखाते हुए एक झटके में मना कर दिया।
अच्छा तो ये बात है, आप उदास मत हो माँ, हम दोनों ही चलते हैं दादी जी से मिलने। इनको जाने दो, इन्हें तो अपने सरकारी नौकरी के घमंड के अलावा कुछ नहीं दिखता।
फिर अगले ही दिन उर्मिला और मोहित अपना सामान पैक करके गाँव के लिए निकल जाते हैं। उनके जाने के बाद पाँचों आए दिन आपस में लड़ती ही रहती हैं और जो मन में आता है वो करती हैं। फिर कुछ दिन बाद जब उर्मिला और मोहित गाँव से लौटते हैं तो वो देखते हैं कि उनके घर में पार्टी चल रही है, जिसके बाद उर्मिला अपनी बहुओं से कहती है, तुम पाँचों को पार्टी करने का टाइम है, लेकिन अपनी सास और पति के लिए टाइम नहीं है। आज तक तुम लोगों ने बहू होने की कोई भी ज़िम्मेदारी नहीं निभाई और ना ही कभी ये जानने की कोशिश की कि तुम्हारे सास और पति को क्या चाहिए। तुम सबको तो बस अपनी एक सरकारी नौकरी से प्यार है। तो फिर ठीक है, मैंने भी फैसला कर लिया है, तुम पाँचों अपना सामान बांधो और अपने अपने मायके चली जाओ और वहीं जाकर अपनी सरकारी नौकरी का रौब दिखाओ। जाओ तुम सब यहाँ से, अब बहुत हो गया। उर्मिला का ये रूप देखकर पाँचों की पाँचों डर जाती हैं, साथ ही उन्हें अपनी गलती का एहसास भी हो जाता है। सभी हाथ जोड़कर उर्मिला से माफ़ी मांगती हैं और फिर कभी अपनी सरकारी नौकरी का रौब ना दिखाने का वादा करती हैं और साथ ही साथ अपनी सभी जिम्मेदारियाँ निभाने की भी कसम खाती हैं।